किसी की, किसी गरीब की मदद करना, मुसीबत दूर करना, हज करने या तीर्थ पर जाने से कहीं अच्छा है। हाजिर नाजिर जिंदा राम तेरा ही आसरा। ईश्वर सतगुरु की दया से बंदगी हमारी बंदगी है, भजन है, पुण्य है। वह मन से किया भजन नहीं है। मन मुख मुगद नहीं जानता, जो मन के मते चलता है उसको कभी रास्ता नहीं मिलता है। वह कितनी भक्ति कर ले, उन्हें कभी मंजिल हासिल नहीं होगी। जो गुरु के भगत होते हैं वह गुरु के हुक्म में रहते हैं, उनको चाहे टोटा हो या नफ़ा, अपने यार के हुक्म में, यार की खुशी में रहते हैं। मुर्शद आके हराम खान नू रज हराम अन्न खाइए हूँ। अगर गुरु कहता है कि मुर्दा खा ले तो खा लेना चाहिए, उसमें फ़ायदा है। जो गुरु से कहता है मुर्दा है वह अच्छा नहीं है, उसकी क्या, उसको क्या पता अच्छे और बुरे की। गुरु के वचनों से ही फ़ायदा है, क्योंकि गुरु मनमुख होते हैं, वह मन के मारे होते हैं। राम किसी को न मारता, पापी है ना राम, मर जाएंगे आप ही कर कर के खोटे काम। चार भगत रूहानियत शाह धूनी दास जी के पास आया आया करते थे। शिष्य बाबा से कहते थे कि बाबा हमारे घर चलो। बाबा को पता था कि एक शिष्य के घर गधी है, एक के घर कुतिया है, एक के घर बिल्ली है और एक के घर इंसान का रूप है। बाबा सोचते थे कि अगर मैं इंसान वाले भगत के घर जाऊंगा तो बाकी के तीन भगत नाराज हो जाएंगे। एक दिन महाराज जी ने चारों भक्तों को बोला कि सभी भजन सुमरन पर बैठ जाओ। जब चारों भगत भजन सुमरन पर बैठे तो उन्हें अपने घर के जो फोटो उनके घर में थे वही सबको अलग-अलग नज़र आया। बाबा ने सबसे अलग-अलग पूछा कि तुमने क्या देखा, तुमने क्या देखा? तो एक बोला महाराज गधी देखी, दूसरा बोला कुतिया देखी, तीसरा बोला बिल्ली देखी और चौथे के घर इंसान रूप औरत थी। बाबा ने भक्तों का फैसला अपने आप करा दिया। इनको कहते हैं मस्तानी मौज। मस्ते शराब कीता, चाहे दिल कबाब कीता, हाजिर नाजिर जिंदा राम तेरा ही आसरा, परम संतों के न्यारे राम तेरा ही आसरा। रूहानियत शाह धूनी दास मौज मस्तानी, हाजरा हजूर शाह mungi RAM ji मौज मस्तानी।
काल एवं दयाल की लड़ाई। काल को दयाल बाजी जीतने नहीं देते। यदि जीव दयाल को हाजिरी, दयाल की हाजिरी एवं भाड़े में रहे तो एक दृष्टांत, एक मनुष्य है जिसकी धर्मपत्नी ने काफ़ी भक्ति कर रखी है। महाराज शाह मुंगी राम जी उनकी भक्ति पर दयाल हैं। वह दोनों प्रेमी बाहर लग रहे सत्संग में गए। काल ने पीछे से उनके घर में दयाल की निंदा कराने के लिए लड़के को घर से किसी के द्वारा गायब करा दिया। महाराज के वारसल लग रही है। रात संगत में खलबली मची रही। महाराज की कृपा से वातावरण बारिश का हो गया एवं महाराज जी अपनी सुरत को उन प्रेमियों के खोए लड़के के पीछे लगाए रहे। दूसरे दिन संगत वापिस आ गई। एक हफ्ते तक हाय तौबा मच गई। लड़के का कोई पता नहीं। महाराज की काफ़ी निंदा होने लगी। आखिर एक प्रेमी महाराज जी के पास जा ही रहा था कि जाने जाने जान शाह खुद ही आ गए एवं सभी प्रेमियों को बुलाकर पूछा, भाई सभी सभी चारों तरफ ढूंढो, किसी की समझ में फकीरी रमज नहीं आई। सब अपनी अपनी चतुराई चलाने लगे। प्रेमी का काफ़ी खर्चा हुआ। सबने चारों तरफ जिसको जितनी समझ थी दौड़ लगाई। आखिर महाराज कुछ प्रेमियों को लेकर अपनी ज्ञान चज्जुओं के चक्षुओं के आधार पर उसी जगह जाकर छापा मारा जहां लड़का था। भाव है कि जिसके आंख दसवां द्वार खुला है वही देख सकता है, वरना इस संसार रूपी जेल खाने में चारों तरफ अंधे ही अंधे के समान फिरते रहो, खोई हुई चीज मिल नहीं सकती। लड़के को लाकर महाराज शाह मुंगी राम जी ने सभी जीवों की आंखें खोल दी, पर उन्होंने कहा, संत मत में जो जीव संतों की परीक्षा लेता है वह यहाँ से कुछ लेकर नहीं जा सकता। संतों की परीक्षा लेना अच्छी बात नहीं है। महाराज ने विचलित भाव से कहा कि जिस जीव से ज़्यादा प्यार करता हूँ वह अपने आप को पता नहीं क्या समझ लेता है। अरे बाबा प्यार करता है, ढूंढता है कि कोई जीव आगे आए और यहाँ सब पीछे की ओर भाग रहे हैं। पूरी रात महाराज शाह मुंगी राम जी अपने गुरु मुर्शद को याद करते हुए खूब रोते हुए एवं दूसरे दिन सतवाड़ी अपने गुरु के स्थान पर चले गए। भाव है कि परम संत डेरों की परवाह नहीं करते, वह जीवों को मार्ग नामदान का देने आते हैं। जीवों को खिला पिला कर पुचकार कर नामदान देकर उन्हें बताते हैं कि भाइयों, भाइयों, जो कुछ है जीते जी है। जीते जी गृहस्थ में रहते हुए, मेहनत मजदूरी का भोजन खाते हुए, संत पुरुषों के कोष की संगत सेवा करते हुए हाजरा हजूर के नाम लीव लगाओ एवं एवं त्रिकुटी में हाजरा हजूर के दर्शनों की चाह देखो। जो कुछ है सो हाजरा हजूर का है, मानकर चलो। उस जीव की संभाल हाजरा हजूर जरूर करता है, लेकिन करता उसी की है जिसे पूरा भरोसा है। जिसे पूरा भरोसा नहीं है उसकी वह पर बेपरवाह भी खबर नहीं रखता, क्योंकि उसके बारसल लगी हुई है। वह कण कण पत्ता पत्ता की खबर सुन लेता है। मन मुख को गुरु रख तो लेता है, लेकिन उसे सुखम देश में छोड़ देता है। एक इस दृष्टांत से सभी जीवों को शिक्षा लेनी चाहिए। हाजरा हजूर आंख है, वह सब कुछ आप ही करता है, लेकिन बहाना दूसरे का लगा देता है। अतः जीवों को मन की मति छोड़कर हाजरा हजूर के हुक्म भाड़े में रहना चाहिए। वह बेपरवाह जो कहे सो करना चाहिए। अपने मन की मति बिल्कुल नहीं चलानी चाहिए। वह कहे कि गंध खा लो तो उसमें भी गुरु की कुछ दया मेहर होगी, समझकर हुक्म मान लेना चाहिए। क्या पता वह गंध कह रहे हैं और अंदर अमृत रख रखा हो। अतः जिसके आंख हैं उसे पता है कि क्या सच है और क्या झूठ। जीव को जब आंख ही नहीं है, जीव के जब आंख ही नहीं है, वह देख ही नहीं सकता, तो उसे चुप रहकर हाजरा हजूर के भाड़े में मान लेना चाहिए, भला है। जो जीव गुरु की बात मानकर अपनी दिनचर्या चलाते हैं, गुरु पर विश्वास करते हैं, उनसे काल ठगी कर लेता है। एवं जो जीव गुरु के भाड़े में रहकर मन की मति से में चलते हैं, उनसे काल ठगी कर लेता है। hajir najir jinda ram तेरा ही आसरा, धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। सत्संग के समक्ष हाजरा हजूर शाह मुंगी राम जी के मुख वचन। कलयुग में सस्ता राम मिल गया है, इसीलिए जीव इस नाम की कदर नहीं कर सक कर रहे हैं। एक सस्ता कपड़ा बड़ी दुकान पर हो तो वह महंगा मिलता है, वही कपड़ा सड़क की पटड़ी पर मिले तो सस्ता मिलता है। इसी प्रकार मस्ताना शाह जी के घर ने घर घर सत्संग लगाकर नामदान सस्ता कर दिया है। अतः जीव इसकी कदर नहीं करते। इस जीव के लिए बड़े बड़े तपेश्वरी ब्रह्मा विष्णु तरस तरस कर चले गए, नाम नहीं मिला। गृहस्थी कभी भजन नहीं गृहस्थी कभी भजन नहीं कर सकता। साध संगत की सेवा करना, झाड़ू देना एवं साधु व संगत से प्यार करना, यही भजन है। एक मकान तोड़ने में कितना दुख होता है। महाराज मस्ताना जी किसी के कहने पर कहने पर कि कितना सुंदर मकान है, मस्ताना शाह उसे तुड़वा देते थे। सतगुर ने इंसान को आंख दे, देखने को दी हैं, कान सुनने को दिए हैं, मुंह बोलने को दिया है, हाथ काम करने को, पैर चलने को। इंसान के अंदर वारसल लगी हुई है, पर वह सो जाता है। जीव के अंदर कोई खास चीज है जो मनुष्य नाम लेकर भजन सुमरन नहीं करता एवं गुरु से विमुख हो जाता है, सतगुरु उस रूह को सुखम देश में छुड़वा देता है। मरे बाद कुछ नहीं मिलेगा, राम मिलेगा तो जीते जी ही मिलेगा। अपना राम ही इंसान से काम, अपना ही राम इंसान के काम आएगा, नहीं तो काल बाज की तरह फाड़ डालेगा, जैसे बाज चिड़िया को फाड़ देता है। चौथे पद का राम इंसान है, इंसान के अंदर ही है। मन को बिठाइए, जिस दिन मन बैठ जाएगा उस दिन सब सौदा बिक जाएगा। अंदर त्रिकुटी पर चढ़कर देखो, वहाँ हाजरा हजूर बैठा है। वहाँ की बोली और है, दुनियादारी की बोली और है। यहाँ की बोली काम नहीं आएगी। रूहानी बोली को सुनो, उस ध्वनि को सुन लिया फिर यहाँ आना नहीं पड़ेगा, सौदा बिक जाएगा। मौत भी अंदर ही है, भजन करने वाला भी अंदर है, क्रोधी भी, कातिल भी, सब अंदर ही हैं। संत काया को दुख देते हैं। संत महात्मा कहते हैं कि काया को अच्छी तरह रखकर रात को भजन पर बिठाओ, जीते जी तलाश करो। रूह को अंदर त्रिकुटी पर चढ़ा। रूह को हर कोई नहीं ले जा सकता। परम संत रूह को अंदर त्रिकुटी पर रूह दान संतों के हुक्म से दिया ही काम आता है। मांगने वाले को दान नहीं देना चाहिए। साधु संगत की खुशी उसी को मिलती है जिसे शौक हो, हाजरा हजूर से प्यार हो, वह खुशी अंदर बैठी है। महाराज गुरु नानक साहब आए, किसी ने नहीं माना। शिष्य वही है जो गुरु की शिक्षा माने। एव करने वाले शिष्य कहाँ से बन जाएंगे। मन से अट्ठाईस युग की भक्ति कर रखी है। नाखून के ऊपर खड़ा होकर मन आत्मा का एजेंट है। मन ब्रह्मालोक में आत्मा को छोड़ देता है। आत्मा पुकार कर कहती है कि सब दुनिया को मन नचा रहा है। भगत गुरु के हुक्म में काम आता है।
काम करता है। गुरु के हुक्म को भगत सच वचन मानते हैं। सत्संग से कुछ न कुछ होता है। सत्संग को खुशी अनोखी होती है। इंसान के जाग पीछे के को होती है। रूह के त्रिकुटी के से ऊपर चढ़ने पर वहाँ मन की कोई चलाकी दलीलें अकल नहीं चलती। वह ए, वह सब वह सब मन की दलीलें त्रिकुटी तक ही हैं। नामधारी जीव की रूह को अंदर हाजरा हजूर मास्टर ही ले जा सकता है। पूरा सतगुरु कभी मान बड़ाई नहीं करता। भगत अपना सब कुछ गुरु के हवाले बिना मांगे ही कर देते हैं। आग लगे तेरी धोलड़ी को जहाँ नहीं हरि का नाम, बलिहारी उस झोपड़ी को जहाँ मेरे गुरु का नाम। संत महात्मा किसी के मोहताज नहीं होते। कबीर साहब ने जाड़ों में अपने घर में आग लगा ली। दुनियादारी मान बड़ाई में जीव खर्चा कर देते हैं। सत्संग में कोई बिरला ही खर्च करता है। मेहमान का घर खाया खाया या चिड़िया का खेत चुगा कभी वापस नहीं आता। बेटे बेटियों को घर गृहस्थ के लिए कर्जा करके जीव शादी ब्याह में खर्चा कर देता है, लेकिन अच्छाई के रास्तों पर जीव पाँच रुपए खर्च करने में भी जीव और समझता है, जीव जोर समझता है। दान वही है जो गुरु के हुक्म से किया जाए। मान बढ़ाई से किया खर्चा कभी दान नहीं माना जाता। अतः जीवों को शिक्षा लेनी चाहिए कि जीव कभी भी कभी मैं मैं के चक्कर में ना फंसे। ये अहंकार किए कराए को चौपट कर देता है। हाजरा हजूर से प्यार करते हुए उनके भाड़े हुक्म में से जो जीव गृहस्थ आश्रम को सुचारू रूप से चलाते हुए गुरु के नाम का सुमरन करता है, गुरु उस जीव की खुद ही संभाल कर देते हैं। नानक दुखिया सब संसार, सोई सुखिया जो नाम आधार। धर्म की जड़ सदा हरी होती है, लेकिन कोई बिरला ही इस लाइन पर चलता है। शाह मुंगी राम जी का गांव मीठापुर एवं मोड़ बंद की तरफ काफी रुख है। उस उस प्यार की उपमा का इस जीव पर वर्णन लिखा नहीं जा रहा। भगत विष्णुदत्त प्रधान मीठापुर वाले प्रेमी पर शाह मूंगी रा मूंगी लगे सत्संग दिनांक एक सात सतासी को इतने खुश हुए कि उन्हें साथ बिठाकर खिलाया, प्यार किया एवं दात स्वरूप नई पंजाबी जोड़ी जूतियों की दी। विष्णुदत्त जी ने इसकी कदर की। संत दात देते नहीं, अगर दे भी दे और लेने वाले ने उसकी कदर नहीं की तो उसका कोई फायदा नहीं। संतों की संतों की कदर में ही सब कुछ है। संत खुश हो जाएं तो पाद पर हो जाएं, नहीं तो कोई शीश काट करके भी रख दे तो भी खुश नहीं होते। एक दृष्टांत ए, कि एक प्रेमी गुरु महाराज के पास रहता था। उसकी लड़की की शादी थी। उसने महाराज से कहा कि महाराज मुझे लड़की की शादी करनी है। गुरु महाराज ने उसे अपने पैरों की फटी जूती दे दी। वह मन में संकोच करता ही रास्ते से घर जा रहा था कि इन फटी जूतियों का मैं क्या करूँगा, शादी कैसे होगी। महाराज ने कुछ पैसे तो दिए नहीं। रास्ते में रास्ते में एक राजा ने उन जूतियों की महक सूंघी और अपने घर की महक उन जूतियों में नजर आई। अपने गुरु की महक उन जूतियों में नजर आई। राजा ने उस प्रेमी को बुलाकर उसकी बड़ी सेवा की और कहा कि ये जूती आप मुझे दे दो, इसके बदले में तुम्हें सात खच्चर सोने की असरफियों के भरे गधे भरे हुए दूंगा। प्रेमी बहुत खुश हुआ। अरे और सात खच्चर की असरफियों के भरे हुए गधे ले लिए। प्रेमी बहुत खुश हुआ और प्रेमी बहुत खुश हुआ और सात खच्चर घर ले आया और खुशी खुशी अपनी लड़की की शादी की। राजा ने वह जूतियाँ अपनी तिजोरियों में रख दी। जब वह राजा गुरु महाराज के पास पहुंचा तो महाराज बहुत नाराज हुए और राजा से कहा कि राजा तूने ठगी कर ली। इस उस, उस जीव को जब तत्ती तैयों पर चलने चलना पड़ेगा तो ये जूती काम आती, तूने असरफियाँ देकर ठगी कर ली। भाव है कि संत की दात की कदर करनी चाहिए। जो संत की दात की कदर करता है, तन मन धन हाजरा हजूर सतगुर के हवाले कर देता है, उसकी सतगुर हाजरा हजूर जरूर संभाल करता है। लेकिन करता उसी की है जिसे सतगुर हाजरा हजूर पर विश्वास होता है। hajir najir jinda ram तेरा ही आसरा। लड़के को लाकर महाराज शाह मुंगी राम जी ने सभी की आंखें खोल दी और उन्होंने कहा कि जीव परीक्षा लेते हैं, परीक्षा लेने वालों का बुरा हाल होता है। संत मत में जो जीव संतों की परीक्षा लेता है वह यहाँ से कुछ लेकर नहीं जा सकता। संतों की परीक्षा लेना अच्छी बात नहीं है। महाराज ने विचलित भाव से कहा कि जिस जीव से ज़्यादा प्यार करता हूँ वह अपने आप को पता नहीं क्या समझ लेता है। अरे बाबा प्यार करता है, ढूंढता है कि कोई जीव आगे आए।
और यहाँ सब पीछे की ओर भाग रहे हैं। पूरी रात महाराज शाह मुंगी राम जी अपने गुरु मुर्शद की याद में याद करते रहते थे, खूब रोते रहे एवं दूसरे दिन सत, दूसरे दिन सतवाड़ी गुरु अपने गुरु स्थान चले गए। भाव है कि परम संत डेरों की परवाह नहीं करते, वह जीवों को मार्ग ना, मार्ग का नामदान दे, मार्ग नामदान का देकर आते हैं आते हैं। जीवों को खिला पिला कर पुचकार कर नामदान देकर उनको बताते हैं कि भाइयों भाइयों जो कुछ है जीते जी है। जीते जी गृहस्थ में रहते हुए मेहनत मजदूरी मेहनत मजदूरी का भोजन खाते हुए संत सतपुरुषों की संगत सतपुरुषों की संगत की सेवा करते हुए हाजरा हजूर के नाम लिव लगाओ एवं त्रिकुटी में हाजरा हजूर के दर्शनों की चाह रखो। जो कुछ है सो हाजरा हजूर का है, मानकर चलो। उस जीव की संभाल हाजरा हजूर जरूर करता है, लेकिन करता उसी की है जिसे पूरा भरोसा है। जिसे भरोसा नहीं है उसकी वह बेपरवाह भी खबर नहीं रखता, क्योंकि उसके वारसल लगी हुई है। वह कण कण पत्ता पत्ता की खबर सुन लेता है। मन मुख को गुरु रख रख तो लेता है, लेकिन उसे सुखम देश में छोड़ देता है। इस दृष्टांत से सभी जीवों को शिक्षा लेनी चाहिए कि हाजरा हजूर के आँख है, वह सब कुछ आप ही करता है, लेकिन बहाना दूसरे का कर देता है। अतः जीवों को मन की मति छोड़कर हाजरा हजूर हुक्म भाड़े में रहना चाहिए। वह बेपरवाह जो कहे सो करना चाहिए। अपने मन की मति बिल्कुल नहीं चलानी चाहिए। वह कहे कि गंध खा लो तो उसमें भी गुरु का गुरु की कुछ दया मेहर है होगी, समझकर हुक्म मान लेना चाहिए। क्या पता उस गंध में कोई अमृत रखा हो। अतः उसके आँख है, उसे पता है कि क्या सच है और क्या झूठ। जीव को जब आँख ही नहीं है, वह देख ही नहीं सकता। जीव गुरु की बात मानकर अपनी दिनचर्या चलाते हैं, गुरु पर विश्वास करते हैं, उस उनमें काल कभी ठगी नहीं कर सकता, उनसे काल कभी ठगी नहीं कर सकता। एवं जो जीव गुरु के भाड़े हुक्म में रहते हैं, मन की मति में चलते हैं, उनसे काल ठगी कर लेता है। हाजर नाजर जिंदा राम तेरा ही आसरा।